Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. अगर आप किसी भी teaching एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इस चैनल पर आपको best and authentic material provide करवाया जाता है, इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को आप ऑन कर दें। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। साथ में हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। हमारी जो एप्लीकेशन है वो लॉन्च हो चुकी है FOUNDATION CLASSES BY AMIT के नाम से, उसको भी आप डाउनलोड कर लीजिए। इन दोनों का जो लिंक है डाउनलोड करने का वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अगर किसी भी रीज़न से यहाँ से आप डाउनलोड नहीं कर पाते हैं ना, तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, तो पर्सनली जो लिंक है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और देखिए, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए ना, अगर आप चाहते हैं कि chandigarh prt में आपका सिलेक्शन हो, तो इस वीडियो को कंप्लीटली देख लेना। मैं एक एक छोटी से छोटी जो डिटेल है ना वो आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूं। ठीक है, देखिए अब काफ़ी जो स्टूडेंट है ना उनके मैसेज आए कि सर जो आप डिस्क्रिप्शन बोलते हैं ना इसका मतलब क्या है, यानी कि उनको ये नहीं समझ में आ रहा कि ऐप को डाउनलोड करना कहाँ से है। तो देखिए, जब यूट्यूब पे आप वीडियो को प्ले करते हैं ना तो इस तरह से आपकी वीडियो प्ले होती है। ठीक है, इसके जस्ट नीचे देखिए आप, इस तरह से आपको लिखा हुआ दिखेगा, और यहाँ पे जाएंगे ना, यहाँ पे आपको मोर लिखा हुआ दिखेगा, मोर। तो जब आप इस मोर पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही नेक्स्ट में आपको ये दिख जाएगा कंप्लीटली ऐसा लिखा हुआ। तो यहीं पे आपका एप्लीकेशन का लिंक है, जो मैं डिस्क्रिप्शन बोलता हूं ना, इसको डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। ठीक है, और इसी के नीचे आपका जो टेलीग्राम है उसका लिंक है। तो यहां से आप ऐप को भी डाउनलोड कर लेंगे और यहां से आप जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है। अब चलिए आगे बात करते हैं कंटेंट के ऊपर। तो देखिए, जैसा कि आपको पता है chandigarh prt की जो डेट है ना फॉर्म फिल करने की, वो इंक्रीज हो गई है। अब आप जो फॉर्म फिलिंग है वो इकतीस अक्टूबर तक कर पाएंगे, फीस डिपॉजिट आप दो नवंबर तक कर पाएंगे, और आपकी जो फर्स्ट कंफर्मेशन लिस्ट आएगी ना वो आपकी दस नवंबर तक आएगी, क्योंकि दस नवंबर को आपकी फर्स्ट कंफर्मेशन लिस्ट आएगी। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि दस नवंबर तक तो आपका एग्जाम होना है नहीं, और आप ये मान के चलिए कम से कम एक मंथ और ऊपर, यानी कि दिसंबर, दिसंबर से पहले आपका एग्जाम नहीं होना है, और हो सकता है इससे भी ज़्यादा समय मिल जाए। तो अब इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि अब हमारे पास है समय।
अब हमारे पास है टाइम चीज़ों को और भी बेस्ट से बेस्ट तरह से करने का। तो अगर आपको रियल में सिलेक्शन चाहिए ना, अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं ना कि आपका सिलेक्शन हो, तो जैसा मैं कहता हूं ना, सिर्फ और सिर्फ आप वैसा ही कीजिए। मैं आपको एक सिंगल से सिंगल क्वेश्चन भी एग्जाम में दिखा दूंगा कि सर ये हमारा सिंगल क्वेश्चन रहा और ये हमारी इस तरह की थ्योरी से आया है। एग्जैक्ट मैं आपको क्वेश्चन भी दिखा दूंगा, आप विश्वास कीजिए। और आप इतने समय से मुझसे जुड़े हुए हैं, आप वीडियो देख रहे हैं, तो आपको पता भी चल गया होगा कि कंटेंट कितना बेस्ट है। तो आज की वीडियो को आप कंप्लीटली एक बार सुन लेना जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। देन उसके बाद अगर आपको अच्छा लगे ना तो आप प्रिपरेशन को उसी के अकॉर्डिंग स्टार्ट कर देना। जैसा मैं आपको बोलूंगा आप वैसा ही करना, सिलेक्शन आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, जैसा कि आपको पता है जो कंटेंट है ना वो हमारा बेस्ट है। मैं आप सभी की हेल्प करना चाहता हूं हंड्रेड परसेंट, और मैंने हेल्प की भी है। ठीक है, जिन्होंने मेरे पास कॉल की है मैंने उनकी हेल्प की भी है, और मैं आप सभी की हंड्रेड परसेंट हेल्प करना चाहता हूं। लेकिन सर आपको मेरी बात समझनी होगी। अब मैं आपको क्या समझाना चाहता हूं कि मैं हूं एक टीचर, और टीचर के लिए उसका जो कंटेंट है ना उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है एक टीचर के लिए। ठीक है, तो सर हमारा जो कंटेंट है ना वो सिलेक्शन वाला कंटेंट है। ठीक है, तो आप समझिए इस बात को, आपका तो दो से तीन महीने बाद सिलेक्शन हो जाएगा, तो सीधा और सिंपल सा है, आप तो चले जाएंगे। मुझे यहीं पे रहना है, इसी कंटेंट के ऊपर काम करते रहना है और यही कंटेंट मुझे अच्छे वे में प्रोवाइड भी करवाना है। तो सर आप समझिए, इतने बेस्ट कंटेंट को जिस पे मैं पंद्रह पंद्रह घंटे काम करता हूँ, मैं यूट्यूब के ऊपर फ्री में अपलोड नहीं कर सकता हूँ, मैं फ्री में नहीं डाल सकता हूँ। अगर मैंने मेरा सारा कंटेंट फ्री में अपलोड कर दिया ना तो मेरी वैल्यू सर ये समझिए जीरो है। मैं फिर कुछ भी अच्छे तरीके से लाइफ में नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरे लिए जो टीचिंग लाइन है ना वही सब कुछ है। और अगर मैं यूट्यूब पे ही पढ़ाता हूँ ना, क्योंकि मेरा कोई ऑफलाइन नहीं है, अगर मैं यूट्यूब पे ही सब कुछ पढ़ा रहा हूँ ना तो ये समझिए मेरी वैल्यू है ना बिल्कुल जीरो हो जाएगी। तो आपको ये चीज़ समझनी होगी। मैं आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करना चाहता हूँ, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ ना, इस कोर्स की जो हमने चंडीगढ़ prt के लिए लॉन्च कर रखा है ना, इसकी जो वैल्यू है ना मैं लो से लो कर रहा हूँ, ताकि आप सभी इसको आसानी से परचेज कर सकें, एकदम लो से लो। और इसके फायदे हैं, पता है, बहुत ज़्यादा फायदे हैं। अभी मुझे यूट्यूब के ऊपर है ना अपलोड करने में चीज़ों को कम से कम दो घंटे लग जाते हैं। अगर मैं डायरेक्ट ऐप के अंदर करूंगा ना तो सिर्फ और सिर्फ मुझे एक घंटा जो वीडियो बनाने में लगता है ना, उसको मैं डायरेक्ट ऐप के अंदर बहुत ही जल्दी एकदम सीधे से तुरंत से तुरंत अपलोड कर पाऊंगा और वो आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। ठीक है, तो इसलिए मैं चाहता हूं कि आप सभी की हेल्प हो जाए। इसमें कोई कमाने वाला मेरा कोई भी स्वार्थ नहीं है, मैं सिर्फ और सिर्फ अपने कंटेंट की सोच रहा हूं और आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करना चाहता हूं, इसलिए मैं ये चीज़ें आपको बता रहा हूं, वरना मेरा बताने का कोई भी रीज़न नहीं है। आप इस चीज़ को याद रखिएगा। और इसलिए इस कोर्स की जो प्राइस है ना, मैं एकदम लो से लो कर रहा हूं।
एकदम लो से लो, इससे नीचे मैं सर कर भी नहीं पाऊंगा, आपको ये चीज़ समझनी होगी। और जिनको इससे भी प्रॉब्लम है ना, तो आप मेरे पास कॉल कर लेना, मैसेज है मैसेज कर देना, मैंने आपको नंबर दे दिए हैं, ठीक है। अब देखिए आपको पता है ये सिलेक्शन वाला कंटेंट है, जैसे ही हमारा ग्रुप बन जाएगा ना, आप कोर्स को परचेज करेंगे, हमारा एक ग्रुप बन जाएगा, उस ग्रुप में मैं आपको ऐड कर लूंगा। कंटेंट बेस्ट है, साथ में आपको पीडीएफ मिलेगी ए फोर साइज में, जिनका आप आसानी से क्या निकलवा सकते हो, प्रिंट भी निकलवा सकते हो। आपको mock test NCERT based, theory with detailed explanation, आपको हर एक चीज इस कोर्स के अंदर मिलेगी। आपको कहीं पर भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अब तो हमारे पास समय भी है, तो एनसीईआरटी बेस्ड में आपको ऐसी ऐसी चीजें कराऊंगा, आपको एग्जाम के अंदर एज it is देखने को मिलेगी। लेकिन प्लीज आप मेरी बात को समझिए, बेस्ट कंटेंट है और मेरे लिए यही सब कुछ है, तो मैं इसको ऐसे यूट्यूब पे कंप्लीटली फ्री नहीं डाल सकता हूँ। आपको ये चीज़ समझनी होगी। और मैंने इसलिए जो एप्लीकेशन है उसके अंदर ऐसा फीचर नहीं है कि मैं वहाँ पे एक फोल्डर बना दूं और वहाँ पे डायरेक्ट अपलोड कर दूं इसको फ्री के अंदर। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं यूट्यूब का लिंक लगा सकता हूँ, यानी कि पहले मेरे को वीडियो यूट्यूब पे डालनी पड़ेगी और तभी मैं उसको ऐप के अंदर फ्री में प्रोवाइड करवा पाऊंगा। तो ऐसा एप्लीकेशन के अंदर कोई भी सिस्टम नहीं है, वो इसी तरीके से बनाई गई है कि फ्री मटेरियल में आप सिर्फ और सिर्फ लिंक ही अपलोड कर सकते हो, तो वो मैं कर नहीं पाऊंगा। तो इसलिए मैंने इस कोर्स की फीस है ना एकदम लो कर दी है, ताकि आप आसानी से खरीद सकें। और देखिए अब मैं काफ़ी चीज़ें और भी कराने वाला हूं, क्योंकि हमारे पास समय है और इससे बेस्ट कंटेंट आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। एग्जाम में एक एक सिंगल क्वेश्चन को आप देखेंगे, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो जो फीस है ना वो मैं आपको बता दूंगा, आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। तो जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करेंगे ना, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, आपको फीस के बारे में भी बता दूंगा कि कितनी फीस मैं रख रहा हूं। तो प्लीज़ आप कोर्स को परचेज कर लेना। यूट्यूब पे अब हम सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू करेंगे, ठीक है ना। जो आपके पीवाईक्यू क्वेश्चंस है ना उनको हम यूट्यूब पे करेंगे, तो आप यूट्यूब पे पीवाईक्यू क्वेश्चंस को देखना और ये बेस्ट होंगे और सभी आपके एनसीईआरटी बेस्ड हैं, ठीक है। और विद हम एक्सप्लेनेशन इनको करने वाले हैं। तो आप यूट्यूब पे एमसीक्यू क्लासेस को देखना और जो थ्योरी क्लासेस है ना, जो हमारा बेस्ट से बेस्ट कंटेंट है, जो आपका सिलेक्शन लेकर आएगा, वो कंटेंट हम थ्योरी क्लासेस के अंदर ऐप के अंदर देंगे, ठीक है। तो प्लीज़ आप एप्लीकेशन को लॉन्च कर लेना, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। और जो कोर्स की फीस है ना, मैं लो से लो रख रहा हूँ, वो आपको पता चल जाएगी जब आप डाउनलोड करेंगे। तो उसके बाद मैं टेलीग्राम ग्रुप में या ऐप के अंदर जो नोटिफिकेशन है ना वो आपके पास सेंड कर दूंगा कि कितनी मैं इसकी फीस रख रहा हूं। तो पहला काम आप सिर्फ और सिर्फ ये कर लेना, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चंस को, और ये क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आपके सभी एनसीईआरटी बेस्ड हैं, इनको बिल्कुल भी स्किप करने की आप मत सोचना। यहाँ से चीज़ें आपको एज it is देखने को मिलेंगी। तो मैं आपकी थ्योरी इतनी बार रिवाइज करवाने वाला हूं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों के प्रकार कौन-कौन से हैं बताइए आप। जैव और अजैव, नवीकरण और अनवीकरण, संभावी और विकसित भंडार, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। हमसे पूछा है उत्पत्ति के आधार पर।
उत्पत्ति का मतलब क्या हो गया, यानी कि जन्म के आधार पर। तो देखिए जैव और अजैव क्या हो जाएगा आपका उत्पत्ति के आधार पर। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट। अब इसकी एक्सप्लेनेशन देखते हैं हम। अब संसाधनों का वर्गीकरण, मैं ये थ्योरी क्लासेस में ये सारी चीजें करवा चुका हूं और यही क्वेश्चन देखना आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम के अंदर जब आप एग्जाम देंगे। तो उत्पत्ति के आधार पर आपके जैव और अजैव हो गए। समाप्यता के आधार पर नवीकरण और अनवीकरण। स्वामित्व के आधार पर अगर आपसे पूछा जाता है तो व्यक्तिगत, सामुदायिक, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय। और विकास के स्तर के आधार पर पूछा जाता है तो संभावी, विकसित भंडार और संचित कोष। तो ये सारे के सारी चीजें आपको हंड्रेड परसेंट याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? भूमि निम्नीकरण यानी कि भूमि का क्या होना, खराब होना, नष्ट होना, है ना, उसका क्या हो जाना, एक तरह से कंप्लीटली खराब हो जाना। तो पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? गहन खेती है, वनोन्मूलन है, अधिक सिंचाई है या फिर अति पशुचारण है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, अधिक सिंचाई। आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन को देखिए आप। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर क्या होगा, आपकी अधिक सिंचाई के कारण आपकी भूमि निम्नीकरण होती है। अति सिंचन से यानी कि अधिक सिंचाई से उत्पन्न जलाक्रांतता यानी कि वाटर क्राइसिस भी भूमि निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी है, जिससे मृदा में लवणीयता और आपकी क्षारीयता बढ़ जाती है। इन बातों को आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। काजू की फसल के लिए कौन सी मिट्टी अच्छी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपका पूछा जा सकता है और पूछा भी जाएगा। देखना आप, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी और आपकी पर्वतीय मिट्टी। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर नंबर सी, यानी कि लेटेराइट मिट्टी क्या है, आपकी काजू की फसल के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। मृदा संरक्षण की उचित तकनीक अपनाकर इस मृदा पर कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में चाय और कॉफी उगाई जाती है। यानी कि आप समझ गए होंगे, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में चाय और कॉफी किस मिट्टी पर? आपकी लेटेराइट मिट्टी पर। तो आपको याद रखना है चाय और कॉफी के लिए कौन सी मिट्टी उपयोगी है? आपकी लेटेराइट मिट्टी। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल की लाल लेटेराइट मृदाएं काजू की फसल के लिए अधिक उपयुक्त हैं। तो मिल गए ना, काजू के लिए कौन सी फसल, कौन सी मिट्टी? आपकी लेटेराइट मिट्टी। आगे बढ़ते हैं। भारत के कितने प्रतिशत भाग पर पठारी क्षेत्र उपलब्ध है? तीस प्रतिशत भाग, पच्चीस प्रतिशत भाग, सत्ताईस प्रतिशत भाग या फिर बत्तीस प्रतिशत। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, यानी कि सत्ताईस प्रतिशत जो भाग है ना वो आपका पठारी क्षेत्र है। एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। भू क्षेत्र मैदान लगभग तैंतालीस प्रतिशत है और जो किसके लिए यूज किए जाते हैं? आपकी कृषि उद्योग के विकास के लिए। और पर्वत पूरे भू क्षेत्र के तीस प्रतिशत भाग पर है, यानी कि पर्वत कितने प्रतिशत पर? तीस प्रतिशत भाग पर। वे कुछ बारहमासी नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित करते हैं।
पर्यटन विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियां प्रदान करते हैं और पारिस्थितिकी के लिए क्या है आपके महत्वपूर्ण है, यानी कि एनवायरनमेंट के लिए क्या है आपके महत्वपूर्ण है। और अब बात आती है पठारी क्षेत्र की, तो जो पठारी क्षेत्र है लगभग सत्ताईस प्रतिशत है। इस क्षेत्र में खनिजों, जीवाश्म ईंधनों और वनों का अपार संचय कोष यानी कि यहाँ पर इकट्ठे हैं। तो ये सारी चीजें हम करने वाले हैं हमारी थ्योरी के अंदर और एकदम बेस्ट तरीके से। इनसे बाहर आपको चीजें देखने को नहीं मिलेंगी, आप यकीन कीजिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। खनन के कारण झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे राज्यों में भूमि निम्नीकरण का क्या कारण है? देखिए आप, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा के अंदर भूमि निम्नीकरण का सबसे बड़ा रीजन क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? वनोन्मूलन, यानी कि आंसर नंबर सी। एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। खनन के कारण झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे राज्यों में भूमि निम्नीकरण का कारण है आपका वनोन्मूलन। ठीक है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में आपका अति पशुचारण है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आपकी अधिक सिंचाई है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको हंड्रेड परसेंट याद रखनी है। ठीक है, और अति सिंचन से मैं बता चुका हूं, उत्पन्न जलाक्रांतता यानी कि वाटर क्राइसिस भी भूमि निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी होता है, जिससे मृदा में लवणीयता और आपकी क्षारीयता बढ़ जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वह कौन सा राज्य है जहां पर जल संसाधन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है लेकिन मूल विकास की कमी है? जैसे हमसे राजस्थान वाला क्वेश्चन पूछा गया था कि राजस्थान के अंदर कौन सी सौर ऊर्जा डैश कौन सी ऊर्जा उपलब्ध है लेकिन वहां पे जल संसाधन की कमी है, जो आपका ओरिजिनल क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम के अंदर, तो दो हज़ार उन्नीस वाला जो एग्जाम था उसके अंदर पूछा गया था, तो वहां पे आंसर क्या था आपकी पवन ऊर्जा। तो उसी तरीके से ये क्वेश्चन मैंने बनाया है और आपसे हंड्रेड परसेंट पूछा भी जाएगा। अगर वो पूछा गया है ना तो ये भी पूछा जा सकता है कि वह कौन सा राज्य है जहां पर जल संसाधन तो प्रचुर मात्रा में है लेकिन जो वहां पे मूल विकास की जो परिस्थितियां है ना उनकी कमी है। तो आपका गुजरात होगा, अरुणाचल प्रदेश होगा, मध्य प्रदेश होगा या फिर केरल होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा answer number B, Arunachal Pradesh. अब हम एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। देखिए, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ आदि प्रांतों में खनिजों और कोयले के प्रचुर भंडार हैं। याद रखिएगा, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ आदि प्रांतों में खनिजों के या कोयलों के प्रचुर भंडार हैं। अरुणाचल प्रदेश में आ गया ना आपका, अरुणाचल प्रदेश में जल संसाधन प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, परंतु मूल विकास की क्या होती है, यहाँ पे कमी होती है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। अब ये क्वेश्चन है जो आपका दो हज़ार उन्नीस वाले के अंदर पूछा गया था कि राजस्थान में पवन और सौर ऊर्जा की क्या है, बहुतायत है। बहुतायत का मतलब होता है बहुत ही अधिक मात्रा में है, लेकिन जल संसाधनों की क्या है वहां पे कमी है। आपका एज इट इज पूछा था, यहाँ पे क्या दे दिया था, डैश दे दिया था, यानी खालिस्तान भरिए। तो आपका एज इट इज क्वेश्चन पूछा गया था, तो वो पूछा गया है, तो यहां पर यह भी पूछा जा सकता है आपका, याद रखिएगा। लद्दाख का शीत मरुस्थल देश के अन्य भागों में अलग थलग पड़ा हुआ है, यानी कि अलग अलग है। आगे बढ़ते हैं।
अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने प्रतिशत से भी कम क्षेत्र बोया जाता है? कितने प्रतिशत से भी कम क्षेत्र बोया जाता है, आपसे ये पूछा गया है। ऑप्शंस को देखिए आप, दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत या फिर सत्रह प्रतिशत। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट होगा टेन प्रतिशत, यानी कि दस प्रतिशत। एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। शुद्ध निवल जिसे बोलते हैं ना शुद्ध बोया गया क्षेत्र का प्रतिशत भी विभिन्न राज्यों में भिन्न भिन्न है। जैसे पंजाब और हरियाणा के अंदर अस्सी प्रतिशत जो भूमि है ना वो आपकी खेती योग्य है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और अंडमान निकोबार में दस प्रतिशत से भी कम, यानी कि दस प्रतिशत भी कंप्लीट नहीं है, दस प्रतिशत से भी कम है वो क्षेत्र बोया गया क्षेत्र है। और हमारे देश में राष्ट्रीय वन नीति कब आई थी? उन्नीस सौ बावन के अंदर। निर्धारित वनों के अंतर्गत तैंतीस प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र वांछित है। वन नीति द्वारा निर्धारित यह सीमा पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए क्या है, आपकी आवश्यक है। आपको ये सारी की सारी चीजें याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा कौन सी मिट्टी उगाई जाती है? जैसे कि मैंने आपको बताया था, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। और जब मैंने थ्योरी क्लास करवाई थी ना, तो उसके अंदर भी मैंने हाईलाइट स्पेशली किया था कि क्षेत्रफल के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है, काली मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, बालू मिट्टी या फिर जलोढ़ मिट्टी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, क्या हो जाएगा, जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, एक्सप्लेनेशन को देखते हैं हम। देखिए आप, भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पे स्थित है? आपकी भोपाल में। भोपाल कहाँ पे है? आपका मध्य प्रदेश के अंदर। तो आपको याद रखना है। भारत में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल में सबसे ज्यादा आपकी जलोढ़ मिट्टी है, उसके बाद आपकी लाल मिट्टी है, उसके बाद आपकी काली मिट्टी है, और काली मिट्टी के बाद आती है आपकी लेटेराइट मिट्टी। तो आपको ये जो टेबल है, आपको जो ये सीक्वेंस है, ये आपको याद रखना है। सबसे ज्यादा आपकी जलोढ़ मिट्टी है, उसके बाद लाल मिट्टी, उसके बाद काली मिट्टी और उसके बाद आती है आपकी लेटेराइट मिट्टी। इसको याद रखिएगा। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है नेक्स्ट भी, कि भारत की मिट्टियों में तीन चीजों की हमेशा कमी रहती है। कौन कौन सी चीजें हैं? आपके ह्यूमस, जिसके अंदर होता है आपका कार्बन, आपका नाइट्रोजन और फास्फोरस। ये तीन ऐसी चीजें हैं जो भारत की मिट्टियों के अंदर सबसे कम मिलती हैं, कमी मिलती ही मिलती है। ठीक है, आप इन चीजों को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। लावा मिट्टी के नाम से किस मिट्टी को जाना जाता है? लावा मिट्टी के नाम से किस मिट्टी को जाना जाता है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कि काली मिट्टी। काली मिट्टी वो मिट्टी है जिसको हम लावा मिट्टी के नाम से भी जानते हैं। तो अब हम इसकी एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। देखिए आप, भारत में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल मैं बता चुका हूं, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी। अब देखिए, यही मेरा कराने का तरीका है। अब जब मैं एमसीक्यू करवा रहा हूं, आपको पीवाईक्यू करवा रहा हूं, ठीक है, तो जब कोई क्वेश्चन आता है ना उस चीज से रिलेटेड, तो उसकी जितनी भी एक्सप्लेनेशन होगी ना, मैं आपको बार बार रिपीट करवाऊंगा। जैसे अब यही वाला क्वेश्चन है आपके सामने दो बार आ चुका है, तो सीधा और सिंपल सा है, दो बार देखेंगे तो ज्यादा याद होगा। तो मैं दोबारा बता रहा हूं, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी और लेटराइट मिट्टी। तो जितनी बार चीजें आएंगी ना, क्वेश्चन आएगा ना, उससे रिलेटेड एक्सप्लेनेशन मैं उतनी बार ही बताऊंगा। इससे क्या होगा ना, आपकी थ्योरी ऑटोमेटिक आपको 5 से 7 बार 10 बार रिवाइज हो जाएगी एग्जाम से पहले ही। आपकी चीजें टिप्स पे हो जाएंगी और वो मैं अपने आप करवा दूंगा। आप सिर्फ और सिर्फ जैसा मैंने आपको बोला है ना, आप वो कीजिए, ठीक है। तो भारत की मिट्टियों में तीन चीजों की हमेशा कमी रहती है, कौन कौन सी? ह्यूमस की, नाइट्रोजन की और आपके फास्फोरस की। अब देखिए काली मिट्टी के नाम देख लीजिए आप, कौन कौन सी मिट्टी है ये। सप्तह जुताई वाली मिट्टी कहते हैं काली मिट्टी को। कपासी मिट्टी इजी है, आपको याद भी होगा, काली मिट्टी को कहते हैं। रेगुर मिट्टी किसको बोलते हैं? काली मिट्टी को। और लावा मिट्टी भी किसको बोलते हैं? काली मिट्टी को। तो ये सारे जो नाम हैं इनको आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। संपूर्ण उत्तरी मैदान किस मृदा के द्वारा निर्मित है? देखिए उत्तरी मैदान, अगर आपको याद हो मैंने बताया था सिंधु क्षेत्र, उसके बाद आपका गंगा का क्षेत्र, उसके बाद आपका ब्रह्मपुत्र का क्षेत्र, ये तीनों क्षेत्र मैंने बताए थे। और ये सारे के सारे किससे हैं? आपके जलोढ़ मृदा से बने हुए हैं। तो देखिए अब आप काली मृदा, जलोढ़ मृदा, पर्वतीय मृदा और बालू मृदा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर नंबर बी। तो तभी तो आपका जो उत्तरी मैदान है यहाँ पर आपकी जनसंख्या ज्यादा है। क्यों? क्योंकि जलोढ़ मृदा है और जलोढ़ मृदा सबसे उपजाऊ मृदा है। तो सबसे उपजाऊ होने के कारण यहाँ पे हम क्या उगाते हैं? अनाज उगाते हैं। तो जहां पे अनाज वगैरह ज्यादा उगाया जाता जाएगा वहीं पे तो आपकी जनसंख्या ज्यादा होगी, या जहां पे जनसंख्या ज्यादा होगी वहीं पर तो आपका सबसे ज्यादा अनाज उगाया जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर क्या है, आपकी जलोढ़ मिट्टी है। अब हम देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन को, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जलोढ़ मृदा यानी कि जिसको हम बोलते हैं एलुवियल सोयल, यह मृदा विस्तृत रूप से फैली हुई है और यह देश की महत्वपूर्ण मृदा है। वास्तव में संपूर्ण उत्तरी मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। यह मृदाएं हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्र सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा लाए गए निक्षेपों से निर्मित है। तो देखिए ये आपके 10 क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको कराए हैं। इसी तरीके से हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को करेंगे। आप यूट्यूब पे इन डेली क्लासेस को देखना और जो आपकी थ्योरी है ना, मैं आपको खुद से इतनी बार रिवाइज करवा दूंगा एमसीक्यू फॉर्म के रूप में, वो आपको कंप्लीटली 100% याद हो जाएगी। लेकिन जो इनकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है ना थ्योरी की, अगर आप चाहते हैं ना कि आपका सिलेक्शन हो तो थ्योरी क्लासेस को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और आप यूट्यूब पे थ्योरी क्लासेस नहीं आएंगी, वो आपको ऐप के अंदर मिलेंगी। जो कोर्स का प्राइस है मैं लो से लो कर रहा हूं ताकि आप सभी उसको आसानी से परचेज कर सकें। और इस प्राइस में भी अगर आप परचेज नहीं कर पाते हैं ना, तो प्लीज़ आप मेरे पास मैसेज कर देना, मेरे से एक बार डायरेक्ट बात कर लेना, तो जो भी होगा ना मैं कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए फिर आज के सेशन में सिर्फ इतना ही था। प्लीज़ मेरी बात को अच्छे से समझना, नेगेटिव मत लेना, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।